आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पीएचपी के अंदर सेशन क्या होता है और कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी हम लोग प्रोजेक्ट पे काम करने वाले हैं तो ये डेफिनेटली काम में आने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को एंड ऑफ एंड आप लोग सिंपली क्लियर करवा देगा ये वीडियो कि सेशन क्या होता है। आप लोग इस वीडियो को स्किप ना करें। अब बात करते हैं सिंपली सेशन क्या होता है। मैं जल्दी से विजुअल स्टूडियो कोड को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। सेशन नाम से मैंने यहाँ पे एक डायरेक्टरी बना रखी है। इसके अंदर आके एक नई फाइल बनाऊंगा जिसके अंदर हम लोग प्रैक्टिकली समझेंगे कि ये जो सेशन भैया होते हैं ये होते क्या है। मैं सिंपली यहाँ पे इंडेक्स डॉट पी एच पी नाम से एक फाइल बना के रेडी कर लेता हूँ। और अब देखिए बात करते हैं सिंपली सेशन के बारे में। अब सेशन के बारे में बात की जाए तो सेशन क्या है, एक बेसिकली मैकेनिज्म है। बेसिकली कुछ यूज़र की इन्फॉर्मेशन होती है, कुछ डेटा होता है, उसको स्टोर करता है सर्वर पे, ठीक है। तो आपको देसी भाषा के अंदर मैं समझाऊं तो बेसिकली क्या है कि आप एक स्टूडेंट हो और आपका टीचर आपको पढ़ाने आता है क्लासरूम में, ठीक है। वो आता है, आपको सब्जेक्ट्स पढ़ाता है, आपके सामने आपका आपके साथ टाइम स्पेंड करता है, आप उससे कुछ चीज़ सीखते हो। इस बीच जो भी चीज़ें होती हैं वो सिंपली एक सेशन ही होता है, ठीक है। तो वो जो इवेंट्स होते हैं वो सिंपली एक सेशन ही होते हैं। अब बात करें सिंपली सेशन को किस तरीके से पीएचपी के अंदर समझ सकते हैं। आप लोग सिंपली फेसबुक यूज़ करते हो, आप लोग एक नई आईडी बनाते हो फेसबुक पे और उसमें आप लोग अपना नाम डालते हो, अपना लास्ट नेम, अपना पासवर्ड, अपनी प्रोफाइल इमेज डालते हो। अब जब आप जैसे सबमिट करते हो तो आपकी एक नई आईडी बनती है और वो आपको सिंपली प्रोफाइल वाले पेज के अंदर क्या दिखाई देता है, आपने जो नाम डाला था अकाउंट बनाते टाइम, जो आपने इमेज लगाई थी अकाउंट बनाते टाइम, वो सारी चीज़ें आप लोगों ने लगाई थी ऑब्वियसली, वो आपको दिखाई देती हैं सारे। नहीं, बेसिकली पासवर्ड तो आपको नहीं दिखाई देता वहाँ पे, लेकिन जो आपके जो मेन मेन डिटेल्स हैं वो आपको, जैसे आपका नाम, आपकी फ़ोटो, ठीक है, और ये सारी तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पे प्रोफाइल के अंदर दिखाई देती हैं। वो सिंपली वहाँ पे सेशन का यूज़ किया जाता है, ऐसा समझ लो, ठीक है। अब बात करते हैं पीएचपी के अंदर किस तरीके से इसको यूज़ करना है, किस तरीके से इसको इसका कोड लिखते हैं। सबसे पहले मैं इंडेक्स डॉट पी एच पी नाम से एक फाइल बना रखी है, थोड़ा जूम कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं सिंपली करूँगा क्या, P H P open and P H P close करूँगा हमेशा की तरह इस तरीके से। और अब हम लोग बात करेंगे सिंपली सेशन के बारे में। आप लोग को चीज़ एक ध्यान में रखनी है, जब भी आप पीएचपी के अंदर सेशन का यूज़ कर रहे हो तो आप लोग को सबसे पहले डिफाइन कॉल करना ही पड़ेगा। एक function होता है वो लिखना ही पड़ेगा जिसका नाम होता है simply session start. Session start आपको सिंपली लिखना ही पड़ेगा। और ये जो सेशन स्टार्ट है ये मुझे बताएगा कि अब आपका सेशन स्टार्ट हो चुका है, आप सेशन के साथ इजीली डील कर सकते हो। तो सेशन स्टार्ट मैंने यहाँ पे सिंपली किया और मैं इसमें करूँगा क्या, मैं यहाँ पे डॉलर सेशन लिखूँगा और मैं यहाँ पे लिखूँगा AJ नेम। अभी AJ नेम सिंपली क्या है कि variable ही होता है। आप डॉलर अंडरस्कोर सेशन लिखते हो, जैसे हम लोग कुकीज़ में क्या लिखते थे, कुकीज़ के अंदर हम लोग सिंपली लिखते थे इस तरीके से डॉलर अंडरस्कोर कुकी और इस तरीके से तो हम लिखते थे। इसी तरीके से हम सिंपली डॉलर सेशन लिखेंगे, तभी तो एक सिंपली सुपर ग्लोबल्स variable है।
ठीक है। ऑलराइट, अब ये सेशन है, इसमें हम लोग नाम डालेंगे। नाम सिंपली इस तरीके से समझ लो कि आपका एक variable होगा। वो variable क्या होगा, वो variable सिंपली जो आपकी वेबसाइट के मल्टीपल पेजेस हैं उसके अंदर यूज़ करने के लिए सक्षम है, उसके अंदर एक्सेस करने के लिए वो सक्षम है, ठीक है। तो बेसिकली मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोग कुकी के अंदर क्या डालते थे, उसका नाम डालते थे, ठीक है, और उसमें सिंपली फिर आप उसकी वैल्यू डिफाइन करते थे, आप उसमें एक्सपायरी डेट डालते थे। तो इसमें सिंपली आपको पहले नाम डालना है, पहले नहीं ऑब्वियसली इसमें नाम ही डालना है। और आप लोग नाम इस सेशन का है मान लो यूज़र नेम सिंपली, ठीक है। तो यूज़र ही डाल देता हूँ मैं, नेम नहीं यूज़र डाल देता हूँ। यूज़र मान लो एक variable है, इसके अंदर मैं असाइन कर दूंगा एक वैल्यू इस यूज़र के अंदर जिसका नाम होगा कुछ भी, मैं मेरा नाम डाल रहा हूँ एक बार के लिए इस तरीके से। ओके, स्पेलिंग गड़बड़ी क्यों हो रही है इतना, ठीक है। तो मैंने सिंपली मेरा नाम यहाँ पे सिंपली पास कर दिया। अच्छा, अगर ये पी एच सेशन सेट हो चुका है तो मुझे मैसेज दिखाई देगा echo session is the set. अगर सेशन सेट हुआ तो मुझे यहाँ पे दिखाई देगा सिंपली सेशन सेट। अगर इस फाइल को रन करना है तो आप लोग कॉपी पाथ करें और उससे भी पहले आप लोग मेक श्योर करें कि ये जो xampp है इसके अंदर जो अपाचे मॉड्यूल है वो स्टार्ट होना चाहिए, नहीं तो ये फाइल रन करेगी नहीं। आप लोग करेंगे, आप लोग सिंपली पेस्ट करें, एस टी डॉक्स तक आप लोग रिमूव करें और आप लोग यहाँ पे टाइप करें local and host. All right, तो अभी देखो यार मेरे पास मैसेज आ रहा है कि सेशन इज़ द सेट, आप लोगों का सेशन है वो सेट हो चुका है। बट ये देखो मुझे यहाँ पे कोई चीज़ तो दिखाई दे नहीं रही है। तो मैं चलो एक काम करता हूँ, सेशन का काम होता है बेसिकली मल्टी पेजेस के अंदर ही आपकी डेटा इन्फॉर्मेशन को दिखा देना। तो चलो देखते हैं कि वो करता भी है नहीं करता। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे आ, मेरे पास एक ही फाइल है सेशन के अंदर। अभी मुझे सिंपली एक नई फाइल और क्रिएट करनी पड़ेगी जिसका नाम मैं सिंपली कुछ भी डाल देता हूँ। मैं डाल देता हूँ सिंपली index two dot P H P इस तरीके से, ठीक है। और मैं यहाँ पे पी एच पी ओपन करूँगा, पी एच पी क्लोज करूँगा इस तरीके से। ऑल राइट गाइज, ठीक है। और अभी के लिए मैं सिंपली इतना ही करता हूँ, मैं एक को कर देता हूँ the second S C O N D करना था पेज। ओके, ये हमारे सेकंड पेज, इस फाइल को एक बार रन करते हैं। हम लोग कॉपी पाथ करते हैं और एक नई टैब ओपन करते हैं। ये हम लोग सिंपली पेस्ट करते हैं, एस टी डॉक्स मुझे रिमूव करना है, लोकल होस्ट टाइप करना है। और राइट, क्या हो चुका है, मैं यहाँ पे सिंपली इस फाइल को फिर से रन करूँगा एक बार, लोकल होस्ट और एंटर मारा मैंने। मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है सिंपली सेकंड पेज। इस पेज के अंदर जो मैंने सिंपली ये जो सेशन की वैल्यू डिफाइन की थी, ये जो ये जो भी है, ये मुझे इसके अंदर, इस वाले पेज के अंदर चाहिए, ठीक है। तो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ वो चीज़, उसके बारे में बात करते हैं। आप लोग index two dot P S पर आओ, जहाँ पे आपका ये पेज का कोड है उसके अंदर आपको आना है। और आप लोग करोगे क्या, आप लोग यहाँ पे एको लगा दो सिंपली इस तरीके से।
या फिर आप लोग ऐसा कर सकते हो, यहाँ पे आप लोग अब एच टी एम एल का बेसिक टेम्पलेट लेके आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो एको, लेकिन एको आप डायरेक्टली पास नहीं कर सकते। आप लोग पी एच पी ओपन करोगे एंड पी एच पी क्लोज करोगे इसके अंदर, फिर आप लोग एको लिखोगे। और गाइज आपको अगर इस चीज़ को प्रिंट करवानी है तो ये जो कंप्लीट आपका सेशन है इसको कंप्लीटली कॉपी करो आप इतना, ठीक है। ये इसकी वैल्यू नहीं, आप लोग का डॉलर अंडरस्कोर सेशन और यूज़र, बस इतना ही करना है। और आप लोग यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दें और आप लोग यहाँ पे सिंपली सेमीकोलन लगा दें। ऑल राइट, अब अगर मैं यहाँ पे जाऊँगा और मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप लोग देखोगे ना मुझे एक सिंपली एरर है, एरर तो नहीं है, बेसिकली एक वार्निंग दिखाई दे रही है कि अनडिफाइंड ए variable सेशन। ये मुझे बोल रहा है कि सेशन क्या है, क्या है सेशन, इसको सेशन समझ में नहीं आ रहा है। तो आप लोग करोगे क्या, मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर ही बता दिया था वीडियो के अंदर, आप लोग सेशन का यूज़ करते हो तो सेशन स्टार्ट आपको लिखना ही पड़ता है। कोई भी फाइल हो, किसी के अंदर भी हो, ये आपको लिखना ही पड़ेगा। और इंडेक्स टू के अंदर देखते हैं लिखा है क्या नहीं लिखा है, तो मुझे यहाँ पे सिंपली लिखना पड़ेगा क्या, सेशन स्टार्ट, इस तरीके से। और मैं यहाँ पे सिंपली सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा। और राइट, आप लोग एक काम कर सकते हो, एक को कर सकते हो इसको बी आर टैग के अंदर, ताकि चीज़ें मुझे थोड़ी कूल दिखाई दे। वैसे तो वो प्रिंट हो चुका है बट थोड़ा सेटिंग इसको करते हैं। आप लोग देखोगे मुझे this is the second page and मुझे अंकित जांगिड़ मिल रहा है। अभी जो अंकित जांगिड़ इस वैल्यू मिल रही है मुझे कहाँ से मिल रही है, ये मैंने यहाँ पे index dot P H P के अंदर सेशन को सेट कर रखा है और यहाँ पे मैंने इस, इस सेशन को सेट कर रखा है और इससे मुझे इसकी वैल्यू मिल रही है, ये वाली वैल्यू। या अभी मैं कुछ भी वैल्यू डाल देता हूँ, मान लो मैं डाल देता हूँ अमित, और मैं सिंपली इसको सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा। अब देखो यार मैंने इसको सेव किया, रिफ्रेश किया इस वाले पेज को, यहाँ पर कोई चेंजमेंट नहीं होगा। पहले मुझे इस वाले पेज को रिफ्रेश करना पड़ेगा, अब मुझे इस पेज को रिफ्रेश करना पड़ेगा। तो आप लोग देखो, देखो मुझे अमित यहाँ पे मिल रहा है। ऑलराइट, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि जैसे यार सिंपली ऐसा इसका ज़्यादातर यूज़ कहाँ पे किया जाता है, इसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है जब आप लॉग आउट करते हो, लॉग इन करते हो, तब भी वहाँ पे यूज़ किया जाता है। मतलब लॉग आउट करे कोई तो सेशन होता है ना वो डिस्ट्रॉय हो जाए, अनसेट हो जाए उसके जो भी वेरिएबल्स वगैरह, तो उसके लिए भी अलग अलग फंक्शंस हमारे पास हैं अवेलेबल। तो बात करते हैं उसके बारे में भी। मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, index three dot P H P नाम से एक फाइल बना लेता हूँ। यहाँ पे आके index three dot P H P और मैं इंटर मारूंगा। और ये कोड की टेंशन बिल्कुल बना लें, आप लोग को फोल्डर समेत कंप्लीट कोड आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो गाइस कुछ ऐसी बात है कि मैं क्या करूँ, मैं सिंपली ऐसा करूँगा, ये जो index dot P H P है इस पर मैं आऊँगा सबसे पहले P H P open and P H P close, इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पे आऊँगा और मैं यहाँ पे करूँगा क्या, मैं सिंपली ऐसा करूँगा कि मेरा आ, मैं सिंपली एको करूँगा This is the, ऐसा समझ लो एक लॉग आउट का पेज है सिंपली, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हो। इस फाइल को मैं रन करूँगा और मैं कॉपी पाथ करूँगा, ब्राउज़र के अंदर चलूँगा, नई टैब ओपन करूँगा, पेस्ट करूँगा और एस डॉक्स के अंदर मैं लोकल होस्ट भी टाइप करूँगा, तो मुझे दिखाई देगा ये सिंपली लॉग आउट का पेज है। और इस ये सिंपली जैसे मैं रिफ्रेश करूँ तो ये जो सेशन है यहाँ पे ये डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए और किस तरीके से होना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। देखो सिंपली कुछ ऐसा है, मैं यहाँ पे सबसे पहले सेशन को स्टार्ट करूँगा जस्ट टॉप पे डिफाइन करके। आपको टॉप पे डिफाइन करना है, आप लोग करने को नीचे कर सकते हो लेकिन बेटर आप टॉप पे करें। और आप लोग सिंपली ऐसा कर सकते हो, सेशन अनसेट हो जाए सिंपली, ठीक है, और वो अनसेट हो जाए। मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो देखो अनसेट हो चुका है बिल्कुल। अब आप लोग देखो सिंपली मुझे वार्निंग दिखाई दे रही है, ये मुझे बोल रहा है कि ये जो अनडिफाइंड यूज़र की यूज़र है ये क्या है, इसको समझ में नहीं आ रहा। ये अनसेट कर सकते हो। अनसेट क्या करता है, अनसेट सिंपली रिमूव करता है जितने भी हमारे सेशन के variable है, सेशन वेरिएबल्स को ये क्या करता है, रिमूव करता है अनसेट function, ठीक है। और जो सेशन एक होता है हमारे पास डिस्ट्रॉय, आप लोग दोनों का साथ में यूज़ कर सकते हैं, बेटर है। आप लोग यहाँ पे सेशन ओके सेशन डिस्ट्रॉय आप लोग यहाँ पे सिंपली पास कर सकते हैं और इस तरीके से आप लोग सिंपली करके आ सकते हैं, इसमें सेशन डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इसको सेव कर सकते हैं, रिफ्रेश कर सकते हैं। सेम एरर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि यार अब ये बार बार एरर आपको देखने को ना मिले जब आप लोग आउट कर चुके हैं, जब आप लोग बाहर आ चुके हैं वेबसाइट से, तो आप लोग को ये चीज़ देखने को ना मिले। आप लोग वहाँ पे कोई अपनी एरर दिखा सकते हैं कि आप लोग लॉग आउट कर पाए हैं, आप लोग प्लीज़ अगेन लॉग इन करें, या फिर आप लोग कुछ ना दिखाएं तो भी ठीक रहेगा। तो किस तरीके से कर सकते हैं, आप लोग नेक्स्ट डॉट पेज के अंदर आएँ और आप लोग करें क्या, आप लोग यहाँ पे इसको कंट्रोल एक्स करें इस तरीके से, ठीक है। आप लोग क्या करें, इसको कम्प्लीटली कट करें यहाँ से, कंट्रोल एक्स करें और यहाँ पे आप लोग करें क्या, यहाँ पे इस तरीके से इफ़ अगर इफ़ कंडीशन डालें, अगर ये चीज़ होती है, मैं सबसे पहले ऐसा करूँगा, इसमें एको नहीं करना चाहता मैं, इस तरीके से मैं करूँगा और इस सेमीकोलन भी हटाऊँगा मैं इस तरीके से। अगर ये होता है, अगर ये होता है, लेकिन ये थोड़ा गड़बड़ी कर दी मैंने यहाँ पे, मैं सिंपली इसको ऐसे करूँगा इस सेट, अगर ये सेट होता है क्या, जो मेरा सेशन है वो सिंपली एको को मैं हटाता हूँ, मेरा सेशन यहाँ पे सेट होता है, तो आप लोग क्या करें, आप लोग एको कर दें इसको, ठीक है। एल्स आप लोग कुछ एरर दिखा सकते हैं कि आ, इस तरीके से echo you are logged out प्लीज़ लॉगिन अगेन, इस तरीके से, ठीक है। और मैं यहाँ पे सिंपली डॉट लगा के इस तरीके से इस चीज़ को दिखा सकता हूँ इजीली, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो सिंपली सेव करता हूँ मैं इसको और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। अब मैं इस पर जाऊँगा, मुझे अमित मिल रहा है, मतलब मैं सिंपली क्या हूँ अभी इस वेबसाइट के अंदर हूँ, मैं लॉगिन हूँ, ठीक है, ठीक है। अब मैं पहले इसको रिफ्रेश करूँगा, मतलब मैं लॉग आउट हो जाऊँगा अभी के लिए, कुछ इस तरीके से समझ लो ये, ठीक है। रिफ्रेश मैंने किया, लॉग लॉग आउट में हो चुका हूँ। अब जैसे मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, मुझे मैसेज दिखाई दे you are log out please log in again. मैंने इस पेज को रिफ्रेश किया तो मुझे बता रहा है कि you are log out please log in again. तो इस तरीके से ये सेशन बेसिकली आप लोग को एरर भी दिखा सकता है कि आप लोग आउट हो चुके हैं, आप लोग लॉग इन करें फिर से। और काफ़ी चीज़ें इसके अंदर और होती है, स्टेटस वगैरह और इसके अंदर फंक्शंस होते हैं काफ़ी, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन वो हम जब प्रोजेक्ट पे काम करेंगे तब हम लोग उसको अच्छे से और समझेंगे। बेसिक सेशन आपको क्लियर हो गया होगा क्या होता है, किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से इसकी कोडिंग करनी पड़ती है और कहाँ कहाँ पे इसका यूज़ किया जा सकता है, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। ये जो कोड अभी मैंने आप लोगों के सामने तीन फाइल्स बनाई हैं, तीनों फाइल के अंदर एक कोड लिखा है, इसकी आप लोग टेंशन बिल्कुल ना लें, फ्री के अंदर आपको डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर ये मिल जाएगा। आप लोग एक्सेस करें, प्रैक्टिस करें, ठीक है। जिसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो तो मुझे ज़रूर कमेंट करना। तो बस गाइज आज वीडियो इतना ही। I will see you next time, that's the end of video, bye bye.